उत्तर भारतियों पर हमले की खबर एक बार फिर से चर्चा में और इस बार ये हमला मुंबई में नहीं बलकि गुजरात में हो रहा है लेकिन शुरुआत मैं राजनीती की विश्टेशक एक के मिश्रा के साथ करूँगा मिश्रा जी क्या लग रहा है जो टीवी 24 चंद सवालों को उठा रहा है ऑन स्पॉट पर क्या इसके पीछे आप देखते हैं कि यह जो हिंसा हो रही है कि यह दरासल राजनीती से ओत्रोथ है और सियासत 2019 के और इशारा कर रहा है शाहिए इसलिए ऐसे तस्वीर देखने को मैं तो बैकबोन के पीछे वही रीजन है जो आप बता रहे हैं मैं थोड़ा हिस्टोरिकल प्रिस्पेक्टिव में देखना चाहूंगा बताना चाहूंगा खंड खंड भारत आपके प्रोग्राम का आज की डिबेट का टाइटिल है आजादी के टाइम पे भारत जब खंड खं और कुछ लोगों ने इन सब चीजों को आर्टीफीसियल तरीके से बना करके क्रियेट किया और प्लांट किया दूसरा उदारन मैं आपको देना चाहूंगा कि पहले शिव सेना अस्तित्त में तब आई उसका प्रभाव महारास्टा में भी इसी मुद्दे को लेके बड़ा बना था कि north Indian versus Marathi, Maharashtrian. चुकि मैं वहाँ रहा हूं तो मैं जानता हूं. इह जो मुद्दे होते हैं एक बड़ा strategic tool है यह लोगों को बाठना. लोगों को कैसे गुजराती हैं हम, गुजराती versus others हो गया. तो लोगों के sentiments जो हैं बहुत तेजी से उबरते हैं और पूरी जो crowd ह वो दो पार्ट में पढ़ जाती है, लाइव एक्जम्पल इसका महारास्टा का था, शीषेना जो पराकास्था पे पहुंची इसी चीज से पहुंची, लोगों को पुलराइज करने का एक पर्टिकुलर टास्क के लिए राजनेता लोग पॉलिटिकल पार्टिकल पार्टिकल पार्ला टास्क होता है कि किसी ने हो सकता है इनको पुश किया हो, ग्रेटर टास्क इनका क्या है, ग्रेटर अचीव्मेंट क्या होना चाहिए, यह होना चाहिए और इंडिविज्वा अचीव्मेंट, यह जो बोलना है कि शोहरत डेफिनिटिल मिलती है, यह उनका इंडिव वीचार थारा लोगों की जो है, उनका जो है, शह इन लोगों को मिल रहा है, जो की बैकबॉन, मतलब background, ज इस सारे आंदोलन को वो लोग जो है support कर रहे हैं एक मजबूती दे रहे हैं और इस पेसलिए ideological मजबूती जो होती है वो front पे जो लोग होते हैं उनके पास ideology नहीं होती है आइडियो लॉजिकल मजबूती जो generate होती है वो कहीं और जो उनका think tank होता है वो generate करते हैं और उसमें उस think tank में बड़े-बड़े leaders वगरा यह रहते हैं और देश के लिए इस तरह की राजनीत बड़ी घातक है क्योंकि इसका एक chain reaction शुरू होता है राज ठाकरे के कारण जो एक chain वहां पर शुरू हुआ नौर्थ इंडियान को मारना शुरू किया आप देखे बिहार में जो मराथी थे यूपी में जो मराथी थे उनके उपर भी attack शुरू हो गए इन लोग तो वाइस वर्सा है यह वाइस वर्सा नहीं देखे मैं आपको लोग है चैन रियक्शन होने का मतलब यह होता है जैसे भारत का बटवारा हुआ एक चैन रियक्शन शुरू हुआ तो आप देखिए हर्डिस्टिक में बलवा मच गया कितने लोग मारे गए डिवल्में टीक ओनमि आपकी स्положetôi अभीट गुजृ थी आफीज हुई है सारे मज़ूर सोड़ेश्न के भाग appetite कर दिया हैक पूछे तो को कर माई होता है तो को क्या बन सबता है ठीक है अक्रम काच्व कंग्रेश क्या देखती है क्या वाकई अलपेश ठाकूर का नाम इस पे आना, 2019 को इस से जोड़ना, क्या लगता है कॉंग्रिस को? इसमें पूरी तरीके से चार साड़े चार साल में बीजेपी सरकार बिफल रही है। इसने अब इनकी सरकार है। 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 इनक कोई पहली बार भी नहीं हो रहा कि यूपी के आप चुकी बोल रहे था आपका पक्ष रखना आपका हक है MNS के गुंडागर्दी जब हुई थी उस वक्त महरास्ट्र में आपकी सरकार भी थी एलाइंस में संयोगी को क्यों जोड़े है MNS कब BJP के साथ खड़ी हो रही है मैं तो जो पॉइंट कह रहा हूं है आप अगर सरकार को का फैल्यूर बता रहे हैं तो इस वक्त आपने कौन सा अप्रोप्रेट एक्शन तुरंट उठा लिया था सेंटर पर UP government चल रही थी महरास्ट्र में आपकी government थी तो देखिए ऐसा है कि यह फैक्टर तो तब भी लागू था और आज भी वही चल रहा है तो यह कह देना कि we BJP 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 करें मैं यही समझना चाह रहा हूं जस्टिफाइद हो कर दीजे सर यह उस समय पूरा हमारी सरकार न कब सिख दंगे हुए थे तो इनी के एक नेता ने कुछ बोला था मैं रिपीट नहीं करना चाहूंगा कितने सिखों को जो निर्दोस थे आपको इतिहास नहीं पता है गुर गोविन सिंग नहीं होते तो आज भारत कुछ और होता इतनी कुर्बानिया इन्होंने दी है अग वो बीजेपी की हो चाहे किसी की भी हो किसी एक ने गलती की है लेकिन जब पॉलेटकल विल जो है वहां पे शामिल हो गई सिखों के मतलब जब उनका नरसंगार हो रहा था तो बड़ा बीभास रूब ले ले लेती है गलियों तक वह आप फैल जाती एक पॉंट और है मिश वहां पॉलेटकल और उसको अगर जोड़ेटकर रहे उसको अगर नेगलेट कर रहे एकरम कादरी तो ये कितनी जवाब देही दिखर लिया मोदी जी के बोटर है सारे टोटल हम देखे वोटर भी आपने सब्सक्राइब कर रहे हैं ये मोदी जी का गुज्राब है मोडल है तो प्रस्वार को कैसे मारा जाए इसको फोट बैंग से मत जोड़िये जाए ये बिल्कुल ये बुज्राब मोडल है ये हमारी देश की अखंड़ता से जुड़ा मुद्दा है जो योगदान है वो सबसे बढ़ा बीजे पी का है सिकों की लिडरों से बात कर रहे हैं हक्व आपके गॉर्में उस टायम के कई निताओं पर मुख़मा चल राहा है सर बड़े बड़े नेताओं के उपर मुख़मा चल्रा है सर जुटाता है डूजरात मॉडल वें कटलियां मुख़रिया हैं पूरे निहास की बात करूँ अजारी से वाथ और सब्स्सार्कार की अश् प्रेश ठाकुर का नाम लेकर दूसरे पक्ष में समझू अकरम काधरी साथ, तो अकरम काधरी साथ, तो कितने बोट में अग्ट करोड़ ओप लेकर अगर आहिए, तो कही न कही आपको पॉसिरीटी पेले कर आहिए ती तो आपने कहा कि इसार में भी जीत है, जब आपने गु तो फिर भी आप मेजरोटी में क्यों नहीं आपा है मैं यह पूछूँगा इसलिए कि मेरा मुद्ध वो नहीं है सीधा टूदा पॉइंट आता हूँ एक छोटा सा कनेक्शन मेरे पास आर्टिकल में लगता है वो यह कि दरासल उत्तर भारतियों को निशाना बनाने के पीछे एजेंडा कुछ और है अलावा इसके जब कि यह भी पता है कि गुजरात में दरासल मद्यपरदेश और राजिस्थान के भी मजदूर तबका बहुत बड़े लाज स्केल पर है और यह इंडिकेशन है कि बीजेपी गॉब्मेंट के खिलाफ नफरत पैदा किया जाए कुछ ऐसा करके जिससे एक मैसेज कनवे हो इसलिए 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 उत्तर भारतियों को निशाना बनाया गया अब सीधा सा आप इंपक्त पॉजिटिव चाहते हैं कि आपको एंपी और गुजरात मिल जाए तो क्यों आप पर सवाल में खड़ा हो इसमें आप पाइदे की राज करोड के नुपसान हुए हुआ पर और वही चीजा भी है इसके पीछा बीजेपी देखिए आप अलवे ख्यागों मत देखिए चीक है फजील एमद साब को मैं चाहूंगा एक बर स्क्रीन पर आजा उसके बाद वापस मैं बीजेपी के महमान को जोड़ूगा फजील एमद भार्तियानता पार्टे का जो मुख उद्देश है विजेपी बात करती है कि राष्ट्रवाद की तो राष्ट्रवाद की बात करते हैं और जहां उनकी सरकार है वहां पर बात पिहार की नहीं यह गरीमों बे जुल्म हो रहा है आप बहुत से गुजरात के अंदर बड़े- जुल्म हो रहा है ज़्यानता आपने कहा है मिश्रा जी ने भी कहा है कादरी साव ने भी कहा है अब ही लेटेस्ट चुनाओं ने बड़ी मुश्किल से सरकार बनाई यह आपने भी देखा और अगर बहुजन समाज पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी मिल गई होती तो शाह कि अगर बहुजन समाज पार्टी और कांग्रेस का अगर मिल की लड़े होते तो भाजपाप गुजरात से भी हाथ दो देती और वही से शुरुआद होती पुरेदेश से चुपा हुआ हुआ है अगर आप इतनी अच्छी अच्छी अनलाइस करकर बैठे हुए है तो मेरा स नुकसान खा रही है तो ऐसे पहलू पर ऐसे वक्त पर क्या बीजेपी खुद से सेल्फ गोल करना चाहेगी क्या इस वक्त उत्तर भारतियों को अटक करकी क्या मैसेज ये कनवे करना चाहेगी जहां पर एक्जिट पोल या फिर जो आपके सर्वें वह बता रहे हैं कि बीज से सहमत हूं आपने कहा इमेज बील्डिंग तो सामने नाम किस का राया है अलपेश ठाकूर का तो BJP कहीं आप कहीं है बुदिंग किसकी खराब कर रही है Congress की खराब कर रही है आप तो देखे अलपेश ठाकूर को चोटा नेता बताया हूं तो अपके लोग दुनिया को चोटा बानते हैं खुद बहुत बड़े राते हैं चाहिए एक सीट पाएंगे ना उस दिन भी अपने आपको अरश्टी पार्टी और सबसे बड़ा आदमी बोलेगी अपने आपको सब्सक्राइब करते हैं हमें किसी को चोटा नहीं समझना चाहिए आप मिसरा जी जादा प्यज बोलने से सच जूट नहीं हो सकता जूट सच नहीं हो सकता धीरे बोलके भी अपनी बात बुली जा सकती है जिस तरह से आप किसी कॉंग्रेस पार्टी के किसी परवक्ता के जिसके उंगली में रोसनाई लग सकती है हमारे लिए हर आदमी सम्मानित है बरावर है उसको पूरा अधिकार है देश की राजनीत पर चर्चा करने का चाहे अलपेश ठाकिर हो चाहे कादरी साब हो चाहे फजील अमद हो हमें पूरा हक है सरकार के प्रधान मंतरी की आलोच है आज नाम किसका आरहा है अलपेश ठाकुर का तो अलपेश ठाकुर है कॉंग्रेसपार्टी का तो अऑब इमेज बिल्डिंग किसके खराब कर रहा है तो छराब कॉंग्रेस की तो खराब कर सकता है narrow दूसरी बात विजयरू PANI भारति जनता पार्टी रहे या ना रहे प के हो पुझ के पर्दान मंत्री रहें। में हिंदूस्त्तान के सियसे ग conquista को इसका कि हम ची उसका सब कर्का है . kayyamiddir होपाने के पादे करें और जो कुछ जू रहा हे वहाँ पराइगा उस्क्रार्ण और येॉह बिजिन पड़ान जहां पर वो बच्चे जहां जगड़ा हो रहा है, वहां के सौ लोगों का नाम में बता सकता हूं, जो बिहार मूलके हैं, उत्तरफदेस मूलके हैं, ठीक है, मुझे ब्रेक लेना है उसे पहले में उसके पहले में चोड़ा सी एक्शन, स्वागत है आपका देर आने के बाद लेकिन आपका रहना बहुत जरूरी था, क्योंकि बहुत सार इल्जाम लग चुके हैं, इल्जाम जो आपने सुना फजील आमत के तरफ से देखें, ये दरासल कॉंग्रेस के सियासत नहीं, आपकी भी सियासत हो सकता है, ये भी कहना है, आप ऐसा इसलिए कर रहे हैं, क्यों हैं, भारते जन्ता पार्टी ने कभी अची राजनीती नहीं की, कि केवल अपनी कुर्शी बचाने के लिए सारे काम किये जाते हूं, भारते जन्ता पार्टी सब को साथ लेकर चलती है, और भारते जन्ता पार्टी उत्तर प्रदेश में हैं, उत्तर प्रदेश में हमने किस हमारी पार्टी ने लोगों को सब्सक्राइब करते हैं हमने किसी भी परदेश में ऐसा नहीं किया गया जिस साइड में एक एक मिनट फजील साइब तुमिजिए शोच हो सकती है आप नारे आपके अच्छे हैं लेकिन भारते जंता पार्टी ने कभी ऐसा सोचा नहीं है भारत सब को सम्मान दिया है सब के साथ बराबर काम की है वो रोजगार देने के साथ सब का सम्मान करते हैं बाहर से बुलाकर गुजरात अगर अलपेश ठाको जैसे नेता कॉंग्रेस के जो आपको नाको चने चवाने पर मजबूर कर देते हैं गुजराच चुनाओ के समय अगर उनका नाम इस पूरे के पूरे केस में आ रहा है तो सीधी सी बात है कॉंग्रेस यहां पर हट होती दिख रही होगी तो क्या इससे आ विदान सभा का चुनाओं होना है और वहां पर क्या आप सियासी मैले नहीं रहे सकते हैं कि कॉंग्रेस देखे किस तरह से राजनीती करती है तो क्यों आप से हम सवाल ना पूछे कि आप फाइदा ना उठाएं हमारा फाइदा कभी इन बातों में और इस जो मनी होता जिस किसको फाइदा मिल रहा है जिस तरह से तस्वीर में हैं हमारा देखिए अलपेश ठाकुर की बात कर रहे हैं चाहे अलपेश ठाकुरों चाहे दूसरे कोई हो किसी को भी ऐसी गंदी हरकत नहीं करने दी जाएगी बहुत जल्दी कंट्रोल होगा और सारे के सारे आपके सामन को देखकर जुटलाना चाहते हैं कि किन लोगों ने कि और ऐसे तस्वीर क्यों बनी अखंड भारत की बात होती है लेकिन जब कुछ ऐसी तस्वीर मिलती है जहां पर अपने ही अपनों से मार पीट के शिकार होते हैं खुद में खत्रा महसूस करते हैं जहां पर वो काम कर र है कि दरासल यह तमाम जो तस्वीर है तमाम जो कारिक्रम है या फिर तमाम जो एपिसोड नजर आ रहे हैं वो दरासल पॉलिटिकली मोटिवेटेड होते हैं और इनका फाइदा मिले शायद इसलिए राजनितिक हतकंडे के तौर पर इसका इसका इस्तमाल किया जाता है इसी महमान जुड़े हुए एक बार फिर से मुनको आपके सामने आप से मिलवाते हैं उसके बस सीधा डिबेट पर लॉटते हैं हमाई साथ एनपे सिंग बीजेपी की तरफ से अक्रम कादरी कॉंग्रेस की तरफ से फजील एमद जनादिकार पार्टी लोक्तांतरी की तरफ से औ पर बहुत-बहुत स्वागत आप सभी महमानों को एक बार फिर से और देर की बिना शुरुवात में एनपे सिंग से करूगा एनपे सिंग क्यों पॉलिटिकल मोटो ना देखा जाए क्यों पॉलिटिकल हित ना देखा जाए कॉंगर्स सीधे तोर पर आपको कह रही है कि दरासल धर्म के हिसाब से चलती थी अब वहां पर छेतरवाद की सियासत होने लगी क्या लगता है कि एजेंडा सेट करती है आपकी पार्टी क्या नहीं देखिए मैं आपको बता दूं जहां जहां भी चुनाव हो रहे हैं आपको पता है कि कॉंग्रेस समाजवादी और बस पर ने भी आरोप लगा दिया कि बहुत बड़ा समझते हैं हमसे बात नहीं करना चाहते हैं आज कॉंग्रेस को जब लग गया कि सपाई भी चिटक गई अकेले रह गए हैं तो यह सारी चीज़ें आपके सामने आ रही हैं आप देख सकते हैं सारी चीज़ें को अलपेस ठाक कि क्षिकीए हो सकती है मेरे खल से बडुशा कि इतना ज्यादा वजी नहीं है वां पर सपार बीको ज्यादा नहीं अफर फट्ट्टर्थ की इइक सामने सामने नहीं है त 그י र Mire yespa मध्यपरदेश और राहस्थां को साधने में लगए यहां से साधने की बात नहीं कर रहे हैं वह उनको यह लग गया कि हमारे साथ कोई भी नहीं है मकेले खड़े हो गए तो कोई नहीं अकरम कादरी जवाद दीजे क्या आप अपना हिद साधने लगे देखे कॉंग्रेस पार्टी ने कभी इस तरह की छहतरवाद की राजनिती नहीं किया हमेशा हम इसके विरुद्ध खड़ हुए है बहली में जब हमारी सरकार्ति उत्तर भारतियों का बहतरीन तरीके से इलाज होता था बहारवाला को होस्पिटल में इलाज होता था आज इनक कोई भी मजदूर का उसके ठीज करा है जिसने बॉंबे का निर्मान करा उसको तुमने बाबर कर रहा है अधर आपको पता ही नहीं यह एक जाकर किसका इलाज इन यह उल्य ऑनिए नहीं पता है यहाँ वह जगया है तो ते लिक अचाये विए लिक दिल्ली जो बहुत निकरा जो रागे निए फोकस कीजिए उन्हें भी चाहता हूँ था इसकी इंपॉर्टन्स को देखे मैं यह चाहता हूँ मैं ऐसा सोचता हूँ कि हर नागरिक का आधार कार्ड आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए जैसे फॉरेंग में होता है देश की सुरक्षा और बहुत सारे चीजों के लिए यह बहुत जरूरी है तो आधार कार्ड आदमी को खुद जागरूख होके बनवाना चाहिए पहली कि और गौर्मेंट को भी यह करना चाहिए तो ऐसा ही जो जाएगा अधार कर पश्ची बंगाल का तो इलाज का हो यह जरूरी है अगर देश से बाहर का भी कोई मरी जाता है ना तो डॉक्टर करता है पहले उसका इलाज करना है किस्तान के अंदर कोई है तो वो कहीं ने कहीं से बाहरती है उसका सब्सक्राइब कर दोगों का इलाज करता हूं कि हमने खुट जाके अपना अधार कार्ट बनवाया इस चीज़ को मैं फेवर करता हूं हलाकि यह नहीं होना चाहिए सबका अधार कार्ट बनने की ताहिए आप एक काम कीजिए मैं गुजरात के टॉपिक पर आजाओ आदार कार्ट से अगर बाहर निकल गए हो तो क्योंकि एक बात बहुत प्राक्टिकल है जो कादरी साब भी कर रहे हैं उनको भी सुन रहा था कुछ फेर बदल नियमावली में किये गये हैं ये एक दम सही है कुछ रिजर्वेशन कर दि शायद एक मजबूरी भी है कि उनके पास फेसिलिटीज कम है हॉस्पीटल का संसाधन कम है दिली की जो पॉपुलेशन है वो बहुत बड़ी है शायद वहां के लोगों को भी जरवत के हिसाब से लगना है या फिर उसी अस्तर से दरासल अब बटवारा शुरू हो चुका है अगर आप नॉन रेसिडेंशल ऑफ दली है तो आपके लिए शायद यहां पर रिजर्वेशन नहीं है इतने परसेंट पर आपको इलाज कराना होगा अगर अगर अवेबिलिटी है तो इस क्राइसिस सिच्वेशन को तो शायद उपर सी तयार किया गया है फजिल फजिल एम पर आप सी तो काम करेगा जो सीमो होता है यह मेडिकल इंचार्ज होता है यह बजट किसके पास हो सरकार के पास होता है जब सरकार उनको उनको 400 चाहिए और हस्पिटल में 200 बैट अलन जेप में जा देखिए कि एक बेट पर चार चार लोग लेटे रहते हैं वार्ट नहीं ह इस भन काम मेडिकल स्प्रेट्न नहीं कर सकता को सरकार करती है अब सरकार इपीटःफ थफफफल एक पता उनको भी पता है लेकिन sûن च्शाई पे और जनता है लोओ पने यह कर दिया हमने उ कर दिया सच्छाई से अजआ कों नहीं होता सभाइश। हैंने पतार आपको प् एक तो दिल्ली का ट्रस्ट है उनको कि आप जाएंगे तो हमारी समस्या का समधान हो जाएगा आप लोग भी आप ही पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजन करते हैं तो आपको भी पता है किस सरकी बुनियादी समस्या वहां पर होती है जहां पर आपका जनाधार है आप बिहा है या उत्तर भारतियों की बात करें वह अगर गुजरात में महफूज नहीं है तो क्या मैं यह नहीं मांगू कि आप ग्राउंड लेबल से शुरू कीजिए और अपर लेबल तक आईए वहां पर फैक्टर बटा हुआ है दरसल छेत्रवाद के हिसाब से हर जगा कोटा है आ पर छेत्रवाद की दृष्टी कौन से ही आप लोग डिजाइन करते हैं सोचते हैं यह राजनीती का एक हिस्सा यह भी है जनता का दबाव होता है दूसरे राज्यों को देख कर कि पहले उत्तर प्रदेश और बिहार के अंदर इस तरह का कोई प्रविजन नहीं था कि कोई अगर इतने उदार हैं तो फिर बार बार हर जगा निशाना उत्तर भारतियों को क्यों अंदरूनी चीज़ों को बहुत सी चीज़ें सामने पब्लिक के नहीं आती यह जो कुछ बिजनेस्मेन जो उत्तर भारत के लोग जो प्राश ठाकरे की गुंडागरणी से प्लाइन किये आपको अब यह मैं ग्राउंड जिलिटी बता रहा हूं लोग बंबे से 70 पर संट बिजनेस गुजरात की तरफ प्लाइन हो चुका है शांती के लिए वहां की सिस्टम के लिए वहां की सरकार के लिए अब क्या हो गया है कि बहुत मिज़ोरिटी में जब बिजनेसमेन आ गए इन्वेश्मेंट बहुत ज्यादा हो गया तो इस सबक नेता भी बहुत पैदा हो गया लगता गुजराच चुनाओ और यह सब करने से चोटे-चोटे लीडर्स भी पैदा हो जाते हैं तो कहीं न कहीं इसमें चंदा व अगर आपकी फैक्ट्री है और मुझे बंद करानी है तो मैं कुछ ऐसा हंगामा कर दूगा कि मजदू अटर के भाग जया तो आपकी फैक्ट्री चलाएगा कौन यह सोचिए ना यहां पर रही कॉंग्रेस कॉंग्रेस अक्रम कादरी उत्तर भार्तियों पही निशाना क्यो बार-बार लगाता है माराष्ट की बार अभी तमाम तमाम टीवी चैनल यह दिखा रहे हैं कि मद्ध प्रदेश में बीजेपी हालत बहुत खराब है राजिस्तान में खराब है और इन सारी डेमेज कंट्रोल को कवर करने के लिए पबलिक का दिमाग डाइवर्ट करने के ल डीर अभी उसमें पंगू थे जब आपकी सरकार सेंटर पे बीटी और इस्टेट में आपने बरावर उसका उकाव लगिए बरावर सुरकशित करा हमने देहली के अंदर सफाई की बेश्था रंखी हमने इलाज दिया हमने महराज के अंदर सिभ शेना ने बुद्दे उठा क्या क्या सरया मुर्ण गुंडा कर दी नहीं कि सिर्फ यहाँ बैठकी राज निटी बाओ निटी आपके शाचन काल में जाटी नृट्टी नौर्थ इंडियान अगल भगल रहते हैं उनके बीच बड़ा भाई चारा होता है प्रॉब्लम कहाती है ये हर निगेटिव चीज को करते हैं मराथी लोगों के दिमाग में यह भरा जाता है वहां के लोकल लोगों के दिमाग में यह तो तुम्हारा हिस्सा खा रहा है तुम्हारा हक ले रहा है तुम्हारी जॉब ले रहा है बाहर का अदमी वह कॉंट्रिबूशन को नहीं बताते हैं म इसली 24-hour है, politicians कभी भी अच्छे पहलू को नहीं दिखाते हैं, कि तुम्हारे कारण या North Indian के कारण महारास्का कितना विगास हुआ, इनको चाहिए, अपना मतलब development चाहिए, जल्दी से यह highlight आए, चुनाओ जीते, तो यह क्या करेंगे, यह ऐसे sentimental मुद्धों को पकड़ते हैं और लोगों के दिमाग में भरते हैं, कि यह तो तुम्हारा दुश्मा है, ठीक है, मेरा सवाल आपसे भी, एक सकेंड, अक्रम काद्री ठीक है, काद्री साब, काद्री साब, मेरा सवाल सुनिए, सीधा स्ट्रेट में आपने पॉइंट पे रहूंगा, प्लीज, बताइए, बार-बार उत्तर भारतियों को निशाना क्यों बनाया जाता है? यानि मिश्रा जी आप यह कह रहे हैं कि दर असल इन मुद्दों के दम पर सियासत होती है, सियासत से किस्मत चमकती है और किस्मत चमकने के बाद सत्ता मिलती है 90% यही होता है सर, और इसी पार्टी ऐसी है और उत्तरभारतियों को भगाने से इनको MP, बिहार में क्या फैदा मिलेगा BJP को बल्कि उत्तरभारति ही नाराज होंगे तो मैं नहीं समझता हूँ कि यहां BJP ऐसा कुछ कर रही होगी मेरे जो और मित्र वैठे हुए हैं, बिहार के और कॉंग्रेस के वैठे हुए है यह किसका है मैं इसको खेर मैं यहां पॉइंट आउट नहीं करूंगा अक्रम कादरी एक मिश्रा ने कहाँ अक्रम साब एक मिश्रा ने कहाँ कि BJP नहीं चाहेगी यानी सीदे तौर पर इशारा आपकी तरफ है मिश्रा जी जो कह रहे हैं का पताम का निको उनाइसिस है इसमें Кिप के हाथ में तमाम पावर है B exterior must not have to on the the इससे हमें इर्निंग होती है जिससे हमारे एक बात बताईए अगर एक बच्छी का बलात्कार अगर बिहर के लोगों कोंग्रेस के राजे में यहां सब्सक्राइब ।क बाटरेस के राजे की कंपर नहीं आखरा कि नहीं हो तो हम क्यों लोगों को मारेंगे एक सेकें अकरम कादरी सुनिए एक थोड़ा सापके लिए और सवाइब आपके से अपने पीशे इसके तर्क है मेरा सवाल यह है कि दरासल गुजरात के अगर कामगारों के उस रेशियों को समझे ना तो उत्तर्भारतियों से ज्यादा कामगार वहां पर मध्यपरदेश और राजेस्थान के हैं तो उत्तर भारतिय सेफ नहीं है तो राजिस्थान और मध्यपरदेश के लोग भी सेफ नहीं होगे आप फिर से दावा करेंगे कि हम इंडिस्टिलाइशन पर फूंकस करेंगे ताकि हमारे लोग हमारे स्टेट में काम करें और इसका आपको एड्वांटेज मिले क्या यह सब्सक्राइब के लोगों को पर सर नहीं पड़ेगा हुची हम क्यों चाहेंगे को नों बगाया जाए तो इतना इस तरह से आप बात कैसे लगता है कि आप जो बोलेंगे हम मालने अरे सर आप पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेंट करें तो कॉंग्रेस क्यों चाहेगी मैं अब यह तुछा रहा हूं आपको मैं तर्क दे रहा हूं एंपियसिंग साहब जी मैं आपको तर्क दे रहा हूं सी वी इन दोनों के सर्वेज में आप पीछे ट्रेल करते वह दिख आने कॉंगे से आपके पस वो मिजूर्टी नहीं नजर आ रही है क्या यह सोचने को आप नजर ंजरती है हमारे लोगा आज महां पर उध्योग पती हारे से लेटेडť हैं वरकर्स लोग हमारे साथ वे में अगर वरकर जाएंगे तो हमारे नुक्सान नहीं हो भीरा को अगर वो अपने शब्दों को जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं एक सखेंड अगर वो अपने शब्दों को जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं क्यों की उसको सथार रहे हैं इस पर उसी बात को मत पकड़ी कि शुरुक्रात अपने गटिया पाटी की तौर पर शुरू किया था तो गलती अगर में हमक्यों चाहेंगे मेरे पास पॉइंट है इस ऐसे में सरकार अगर हमारी बनती है तो आपके राज्य में विकास इतना कर देंगी कि आपको कही जाने की ज़त नहीं पड़ेगी, बीजेपी क्या यह बात का इडवांटीज नहीं उठा सकती है, जब इनसान हतास और निरास होता है तो उसके रास्ते हमेसा गलत कदम पड अच्छी बात कहते हैं ना काठ के आड़ी एक बार चड़ती है अच्छी बात उन्होंनों बहुत कर लिए अब जंता चार साल हो गया जंता चाहती है दूसरी बात हम लो बैठें यह ए टीवी के उपर जंता अपने अपने घर में बैठी ए थे देश में ना गुजरात में ना तो पुलीस है ना कानून है ना सरकार है जिसका एक मिनट जिसका जो मन में आय करें राश्ट शाकरे तुनिये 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 त फिर गुजरात ही क्यों फिर गुजरात ही ऐसा क्यों पॉइंट बना जहां पर उत्तरभार्तियों के साथ यह सवाल उठा तर गुजरात नहीं आप दिल्ली के अंदर सेकोड मामले रोज हो रहे हैं अजिए मेड़िया में नहीं आ रहा है जिस दिन भॉम्वे में खुल आम आपको पता है क्या होता है है बेंग्लोर जेसे हैं अई अजीं दूम होता है उत्तर भारतियों पर उत्तर तर आःट हे वह भाक्रणी पर norm. मेरे बारत का पर 13 जगह पर कियो मेरे चले लिए मुझा पर सुनीए पर आप ने आपने बंगाल में इसे स्वाल क्यों नहीं पुछा जो चंदा बंद करवा दिया आप पॉइंट पाइए सर्फ गुमाई एमर्ट यहां जो पूछा निए नहीं होती है तो मैं तो कह रहा हूं सर्फ देश में तो यही पूछा आप दिल्ली के वोचा सुरह हैं फजील एमर्ट मैं कहा रहा हूं सीधा से सवाल कर जवाब दीजिए यहां क्यों उत्तर भार्ति आप सारे नेता लोगार किसी की भी यु सर्खरी कि वेशिये बिदेश की बात कर रहे हैं हंडूस्तान की बदेश कि आप ऑब देश 59 मेर्व एक मुकतब ऑन था अजिए परक्षा है hide kan पूरी दुनिया को भी आदमी माइग्रेट करता है तो निचुरली वो दूसरे स्टेट में कमजोर होता है उनकी जनसंख्या उतनी नहीं होती है पूराइजेशन का यह सबसे बड़ा मैंने आपको बताया साउथ इंडिया में जितनी सरकारे बनी है में मुद्दा रवडियन वर्स नौर्थ इंडियन या आर्लैन है बिहार में आप देखो तो वहां पर भी जाती सिर्लालू प्रसाद यादो अगर आया तो जाती से जाती क नहीं हुए लोग पलायन करते हैं जब पलायन करते हैं तो वो कमजोर है और नेताओं के वो सौफ्ट टार्गेट बनते हैं नेता नेता लोग जितने है पॉलेटिकल पार्टी अपना हिद साथने के लिए ऐसे ही लोगों को साफ्ट टार्गेट बनाती है मैं बोलता हूँ अगर यही कॉंसेप्ट होता तो यूपी में क्यों नहीं मराठियों के खिराफ कोई अंदोलन चलता है चाहे वो सो लोग ही क्यों नहीं हो जब बिहार में के लिए बता दू बनाराश के अंदर महाराश के हमला हुआ था सुनिए आप लोग देश को खंड-खंड करके अपनी स झाल